वेलकम मेरे दोस्तों, फिर चाँद पर जाने की तैयारी शुरू हो गई मेरे दोस्तों। जी हाँ मेरे दोस्तों, STUDENT DARBAR चैनल पर आपका स्वागत है मेरे दोस्तों। जी हाँ, वाशिंगटन में अमेजन के चेयरमैन और मुख्य कार्यकारी अधिकारी जेफ बेजोस ने चाँद पर जाने के लिए अपने पहल कर दी है। उन, उन्होंने पहले मिशन की घोषणा कर दी है। स्पेस कंपनी ब्लू ओरिजिन अंतरिक्ष कार्यक्रम के तहत बेजोस नए रॉकेट इंजन और चंद्र रॉकेट ब्लू मून को लॉन्च कर दिया है मेरे दोस्तों। अर्थात फिर चाँद पर जाने की तैयारी शुरू हो गई है मेरे दोस्तों। अब किनके द्वारा किया गया है, किस कंपनी के द्वारा किया गया है, ये इस वीडियो में आपको बता दिया गया है मेरे दोस्तों। आइए जाने अगले जीके के बारे में। सुपर कंप्यूटर में शतरंज चैंपियन गैरी कास्पो को कौन हराया मेरे दोस्तों? तो आइए जाने 11 मई उन्नीस में आईबीएम के सुपर कंप्यूटर डीप ब्लू ने शतरंज के चैंपियन गैरी कास्परोव को हराया था। गैरी कास्परोव को हराया था। डीप ब्लू सुपर कंप्यूटर की खासियत यह है कि यह एक सेकेंड में शतरंज की 20 करोड़ चालों का आकलन कर सकता है मेरे दोस्तों। सुपर कंप्यूटर की खासियत यही है कि यह एक सेकेंड में 20 करोड़ चालों का आकलन कर सकता है मेरे दोस्तों। आइए जाने अगले जीके के बारे में। दूसरा परमाणु परीक्षण कब हुआ था मेरे दोस्तों? परमाणु परीक्षण कब हुआ था मेरे दोस्तों? 1974 के बाद उन्नीस में 11 मई को ही इस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री अर्थात उस समय के तत्कालीन प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में भारत ने पोखरण में दूसरा परमाणु परीक्षण किया था। ऑपरेशन सख्त के तहत से यह परमाणु परीक्षण में तीन विस्फोट हुए थे, जिनमें 11 मई को और 13 मई को दो विस्फोट किए गए थे मेरे दोस्तों। आइए जाने बर्लिन का गेट। बर्लिन का गेट 12 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी में जर्मनी की राजधानी बर्लिन में स्थित ऐतिहासिक ब्रैंडेनबर्ग 30 वर्षों के बाद फिर से खोला गया था और इसी के साथ पूर्वी और पश्चिमी जर्मनी के बीच विभाजन खत्म हो गया था मेरे दोस्तों। इस ऐतिहासिक मौके पर हजारों लोग वहां पर एकत्र हुए और एक दूसरे का मनोबल ऊंचा किए। अर्थात बर्लिन गेट कब खोला गया था? 22 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी ईस्वी को, 30 वर्षों के बाद। 22 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी ईस्वी को 30 वर्षों के बाद यह गेट खोला गया था। आइए जाने दूसरे जीके के बारे में। भारत की पहली ट्रेन 22 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यावन में मालगाड़ी रुड़की से
पिरान कलियर के बीच चलाई गई थी। यह मालगाड़ी भारत की पहली रेल मालगाड़ी भी थी। इस मालगाड़ी से एक नहर के निर्माण के लिए मिट्टी भेजी गई थी। इसके दो वर्ष बाद अठारह में मुंबई से ठाणे के लिए पहली यात्री ट्रेन चलाई गई थी। यात्री ट्रेन और मालगाड़ी ट्रेन में अंतर है मेरे दोस्तों।
लाइक एवं सब्सक्राइब स्टूडेंट।